कि फाइनेंस एंटेक्स की अपडेट छूट न जाये इसलिए फटक से सब्स्राइब कर दीजिए और बैल आइकन दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आती रहे करेंगे उसके लिए हम बाज बात करेंगे तो दो तरीकी के आपका पास option होते हैं या तो आप जब application जो है submit करने के बाद या तो physical mode में आप submit करा सकते हैं UTII TSL के office में जाकर या फिर आप क्या कर सकते हैं या फिर आप digitally sign कर सकते हैं उसको तो दोनों में से जो मर्जी आप चाहें वो अवेल कर सकते हैं तो अगर आपको अगर अधार बेस option स्रिफ individual के लिए अवलेवल हैं लेकिन अगर आप other than individual है तो DSC mode के लिए आप जाहिए उसके बाद जो भी आपके applicant है उसको choose करिए अभी let's say मैं LLP का example लेता हूं तो LLP को मैं यहाँ पर select करकर अब यहाँ पर आप यहाँ तो अगर physically pen card भी चाहते हैं और e-pen चाहते हैं वो आपके पास option है तो अगर मैं बोथ के लिए अप्लाई करता हूं बोथ physical pen card and e-pen के लिए तो इसके अंदर जो fees होते हैं थोड़ी सी differ करती है अगर मैं e-pen के लिए अप्लाई करूंगा तो इसके submit करने के बाद आपके पास एक reference नमबर आ गया आप इसका screenshot भी ले सकते हैं इसको अपने पास copy भी कर सकते हैं कहीं पर इसके बाद यहां पर आप सरनेम डालिए मतलब जो भी फर्म का नाम है वह यहां पर एंटर करिए उसके बाद नेक्स पूछ रहा है कि नेम ओन कार्ड क्या होना चाहिए तो नेम ओन कार्ड वही जो आप लास सरनेम में जो basically मैं आपको बता दू कि other than individual के अंदर जो भी 7th June 2020 उसके बाद address for communication तो office का address जाल देते हैं address for communication उसके बाद residence उसके बाद Delhi office state उसके बाद आप इसको next step पर click कर दीजिए उसके बाद आप से पूछेगा कि which of these documents are you submitting as a proof of identity proof तो LLP की copy है यहां पर वो लगानी पड़ेगी उसके बाद which of these documents are submitting तो again by station की copy उसके बाद date of birth के certificate of registration ही उसके बाद next step कर देते हैं आपको सिर्फ मतलब जैसे LLP के लिए सिर्फ आपको certificate of incorporation है LLP का registration का वही लगाना है यहां पर उसके बाद आपको telephone number और email ID यहां पर डालनी है तो आप इसको सम्भी हां पर डाल दीजिए यह डालने के बाद आप इसको next step कर दीजिए उसके address है office address डालने के बाद आपको बताना पड़ेगा कि आपकी किस तरीकी की income रहने वाली है जो भी pen card के लिए आप apply करने वाले है या तो अगर income होगी या फिर नहीं होगी तो LLP के लिए आप जो है आप business and profession के अंदर टिक करके उसके बाद कुछ है किस तरीके का business है आपका तो वो select कर लिए उसका next step कर दीजिए उसके बाद आपको AO की code की detail दाननी पड़ेगी तो यहाँ पर आप get AO code करिए आपको पूछ रहे सिटी क्या है कौन सी आपकी तो डैली डैली सर्च कर लिजिए डैली में सर्च करने के बाद इसको फ्लिक करिए जो भी आपके साब से आपका जो code बनता है आप alpha white wise देख सकते हैं जो भी आपका code बनता है आप उसके साब से जो भी यहाँ पर आ रहा है उसके साब से आप यहाँ पर इसको एंटर कर दीजिए एरिया कोड को, AO टाइप को, रेंज कोड को और AO ना यह एंटर करने के बाद आपको जो रिपर्जेंटिटिव है जो भी मतलब जो भी आपके जैसे अभी अगर LLP की में बात करो तो जो भी पार्टनर है उनकी डीटेल आप डाल दीजिए यहां पर तो जो भी उनकी डीटेल ह कि दरेंगा जो कि उसका नेक्स है रीठिश टैप कर दिए हैं घ्रशर इसराइशन नमबर भूल गये हैं रीचुतन अम जैसे आप डाल दिए तो जो भी आपका रीचुचन अमबर है अगर वी जो आप यहां पर दबारा आपको करनी है तो इसके बाद आप शब्मिट कर दीज़े स्को जैसे आप सममेट करेंगे तो इस तरीकी की डीटेल आ गई आपके पास आप देख सकते हैं आपकी जो भी डीटेल हैं आप आप एक बार verify कर लीजिए सारी चीजे ऐसा नहीं हो कि कुछ बढ़ बढ़ हो गई हो तो सारी चीजे आप verify करने के बाद आपको क्या करना है आपको payment कर देनी है तो जो payment है उसके लिए make payment बुलेए तो इस तरीके से payment होने के बाद आपके पास जो page है information का वो आ जाएगा इस त के वरिटेंगे के सारी डीटेल आ अगई है आपको करना है आपको, जो पैन application है जो भी आपने form Ouais आफम डाउन लोड कर देना है तो आपको डीए-स ए-सके लिए वो सीखना है तो आप पॉलोड करते हैं उसके बाद upload sign pan form जैसी आप upload genशनी तो इस तरीके का value की आप आजाएगा विशनीota है आप तरीका दकिता के करा और अब पर घॉट करेंगी चैनलूड Twoją भी आप mutta प्रेंट करना चाहें हैं कर सकते हैं जैसे आपकी मर्धी हो उस तरीकेसे है तो सकते हैं हो स्टेडस है जैसे सब को अगर मतलब आपका ये सबसे पहले तो आपका mail पर आएगा जो भी आपकी mail आईडिया आपने जो एंटर करी है mail पर आएगा और जो भी आपका physically आपके address पर आएगा तो इस तरीके से ये process रहेगा I hope आपको इस वीडियो के नहीं समझे आएगा किस तरीके से pen card के लिए apply करना है कोई आपका कोई भी डाउट हो आप comment section में comment करके पूछ सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आईए तो like करते जएगा चैनल को subscribe करते जएगा थैंक यू